दोस्तों एक्सेल के इस अमेजिंग चैप्टर में आप सबका स्वागत है, जहां पर आज हम सीखेंगे स्कूल फी मेंटेन करना। मतलब नॉर्मली अगर हम बात करें, आप किसी इंस्टीट्यूट में वर्क कर रहे हो, किसी ऑर्गेनाइजेशन में वर्क कर रहे हो या फिर किसी स्कूल में वर्क कर रहे हो, तो वहाँ पे जितने भी स्टूडेंट्स होते हैं उनका एक प्रोफेशनल तौर पे आप डेटा कैसे मेंटेन करोगे वो आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे। नॉर्मली अगर आप स्क्रीन पे देखो तो एक डेटा हमने प्रिपेयर किया हुआ है और इस डेटा का जो फॉर्मेट है वो बहुत ही सिंपल है। मैं एक आपको जस्ट ओवरव्यू शो करता हूँ इसका, ये कुछ इस तरह से है। अब नॉर्मली आप स्क्रीन पे देखो मैंने क्या किया है, स्टूडेंट का रोल नंबर, उसका नाम, father's name, class, age, contact, basic चीजें सिर्फ टाइप करना है। लेकिन इसके बाद यहाँ पे थोड़ा ध्यान देते हैं, देखो यहाँ से स्टार्ट करते हैं। बेसिकली हम बात करें स्टूडेंट की मंथली फीस की, तो किसी के 800, 900, 1000 जो भी है, तो मान लो इसकी मंथली फीस है एट हंड्रेड रुपीज और यहाँ पे इसने चार महीने की फीस सबमिट की है, आप देख पा रहे हो, ठीक है। यहाँ पे तो यहाँ पे शो कर रहा है पेड मंथ फोर और रिमेनिंग मंथ एट, फीस सबमिटेड इतना, रिमेनिंग फीस इतना। अब ये सारी चीजें कैसे हो रही है वो सभी चीजें आप आज के इस वीडियो में सीखने वाले हो। अब यहाँ पे अगर किसी भी ऑप्शन पे मैं जाके टिक कर दूं कुछ इस तरह से, तो आप देखिए पेड मंथ फाइव हो गया, फीस सबमिटेड, रिमेनिंग फीस, सारी चीजें चेंज हो गई। तो ये सारी चीजें आज के इस वीडियो में आप सीखने वाले हो step by step. So make sure कि आप इस वीडियो को पूरा देखिए और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो बिना किसी देर के शुरू करते हैं इस वीडियो को। सो नॉर्मली आगे हम अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे और यहाँ पे एक ले लेते हैं नई शीट, जहाँ पे हम ये पूरा फॉर्मेट कैसे क्रिएट करेंगे वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। सो, सबसे पहले यहाँ पे इस प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं और एक नई शीट ले लेते हैं। अब इसमें हमारी जो जो टर्म्स है वो चीजें पहले हम टाइप कर लेते हैं। तो सबसे पहले चीज तो क्या है, स्टूडेंट का रोल नंबर, तो हमने यहाँ पे लिखा रोल नंबर। इसके बाद स्टूडेंट का नेम, तो हमने लिखा नेम, फिर उसका फादर्स नेम, हमने यहाँ पे लिख दिया फादर्स नेम। फिर उस स्टूडेंट की एज कितनी है, स्टूडेंट कौन सी क्लास में पढ़ता है और स्टूडेंट का क्या कॉन्टैक्ट नंबर है, ये चीजें हमने इसमें टाइप कर दिया। इसके बाद यहाँ पे हम लिखेंगे इसकी मंथली फीस कितनी है, तो हमने यहाँ पे लिख दिया सिंपली मंथली फी। इसके बाद टैप करते हैं और जो भी मंथ्स है, जैसे कि अगर हम बात करें कि एक स्टूडेंट का मंथ कब से स्टार्ट होता है, अप्रैल से मार्च, यानी कि एक जो सेशन होता है वो अप्रैल से मार्च का होता है। तो सबसे पहला मंथ यहाँ पे हम ले लेते हैं अप्रैल, देन हमने यहाँ पे लिखा मई और उसके बाद जून। तो यहाँ पे सिंपली क्या करता हूँ मैं, इस पूरे को सेलेक्ट करता हूँ अप्रैल और मई को, और फिर इसे हम ड्रैग कर देते हैं जब तक मार्च ना आ जाए। तो हमने इसे ड्रैग किया और जैसे यहाँ पे मार्च आया हमने इसे छोड़ दिया। इसके बाद हम यहाँ पे लिखेंगे कि इसने कितने महीने पेमेंट कर दिए, यानी कि पेड मंथ्स, और इसके बाद हम लिखेंगे रिमेनिंग मंथ्स, यानी कितने महीने की फीस इसकी बाकी है, तो हमने यहाँ पे लिखा रिमेनिंग मंथ्स। इसके बाद टोटल कितनी फीस सबमिटेड हो गई है इनकी, तो हमने यहाँ पे लिख दिया फीस सबमिटेड, यहाँ पे कुछ इस तरह से, और यहाँ पे हमने लिख दिया रिमेनिंग फीस। तो ये सारी चीजें लिखने के बाद जो मेन काम होगा वो होगा एक फॉर्मेट सेट करना। तो सबसे पहले तो यहाँ पे आते हैं, इस पूरी रेंज को हम सेलेक्ट करते हैं कुछ इस तरह से। यहाँ पे गए, कंट्रोल शिफ्ट को होल्ड किया और यहाँ पे जो हमारा राइट एरो की इसे प्रेस किया, ऑटोमेटिकली जहां तक डेटा फैला हुआ है वहां तक सेलेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे हम दो चीजें अप्लाई करने वाले हैं, एक है रैप टेक्स्ट ठीक है। और दूसरा यहाँ पे हम करेंगे फॉर्मेट में जाके ऑटो फिट कॉलम विड्थ। इसे करने से बेनिफिट ये होगा कि जिस सेल को जितने कॉलम की मतलब जितने स्पेस की रिक्वायरमेंट होगी वो उसमें एडजस्ट हो जाएगा। और ये करने के बाद हम यहाँ पे जो अलाइनमेंट है इसको टॉप अलाइन करेंगे और यहाँ पे सेंटर अलाइन कर देंगे, और इसके बाद जो हमारा रो है इसे हम थोड़ा ऊपर कर देंगे कुछ इस तरह से। अब यहाँ पे जिसमें एडजस्टमेंट सही से नहीं हो पाया, जैसे रिमेनिंग फीस है, तो हम क्या करते हैं इस पूरे डेटा को सेलेक्ट करते हैं और इसका जो कंटेंट है थोड़ा सा छोटा कर देते हैं कुछ इस तरह से। और ये होने के बाद आप देखेंगे आपका डेटा प्रॉपर तरीके से यहाँ पे एडजस्ट हो गया है। अब ये होने के बाद हमें यहाँ पे अप्लाई करनी है एडिटिंग। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, पूरे इस रेंज को सेलेक्ट करते हैं। सेलेक्ट करने के बाद हमने यहाँ पे नॉर्मली क्या किया है, एक कलर अप्लाई कर दिया जो कि येलो बेटर रहेगा। इसके बाद हमने इस पे बोल्डनेस अप्लाई कर दी कुछ इस तरह से, और ये करने के बाद यहाँ पे कर देते हैं ऑल बॉर्डर्स कुछ इस तरह से। अब ये होने के बाद ऊपर वाला जो सेक्शन है इसे हम सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे हम इसे कर देंगे मर्ज। मर्ज करेंगे और यहाँ पे हम लिख देंगे स्कूल फी रिकॉर्ड। तो ये हमने लिखा और लिखने के बाद इसे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे हमने किया सेंटर अलाइनमेंट और इस जो कंटेंट हमने लिखा है इसको थोड़ा बड़ा करेंगे। फॉन्ट हम चूज कर लेते हैं अपने हिसाब से, आई थिंक ये बेटर है। और इसमें जो एस है इसको बस हम थोड़ा सा चेंज कर देते हैं इस तरह से। और ये करने के बाद इसको सेलेक्ट किया और इस पर हमने अप्लाई कर दिया अपना कलर यहाँ पे ब्लू, और ये हमने कर दिया इसका कलर व्हाइट। सो देखा जाए तो जो हमारा फॉर्मेट है वो रेडी हो चुका है। और जितने स्टूडेंट्स का डेटा हमें प्रिपेयर करना है, मान लीजिए अभी स्टूडेंट का डेटा प्रिपेयर करना है दस, तो हम यहाँ पंद्रह तक सेलेक्ट करते हैं और कर देते हैं ऑल बॉर्डर्स अप्लाई। तो इस तरीके से जो हमारा फॉर्मेट है वो अभी के लिए रेडी हो चुका है। अब करना क्या है कि इस पूरे डेटा को फिल करना है। तो यहाँ पे कुछ रोल नंबर ले लेते हैं, जैसे सपोज मैंने यहाँ पे लिखा one zero one and one zero two, ठीक है। नेम ले लेते हैं, तो हमने एक नाम ले लिया राजेश, एक नाम हमने ले लिया महेश। अब यहाँ पे आते हैं नॉर्मली फादर्स नेम वाले सेक्शन पे और यहाँ पे हम कुछ फादर्स नेम लिख देते हैं। जैसे हमने लिखा मिस्टर सोहन और यहाँ पे हमने लिखा मिस्टर अमित। इसके बाद जो भी स्टूडेंट्स की एज है, जैसे कि बच्चे मान लो टेंथ में, तो उनकी एज क्या होगी, फोर्टीन के एवरेज में, फोर्टीन फिफ्टीन, ये हमने लिखा। क्लास हमने लिख दी टेंथ और यहाँ पे लिख दिया टेंथ। अब यहाँ कॉन्टैक्ट नंबर कुछ भी डाल देते हैं हम यहाँ पे, इस तरह से एंटर किया। अब यहाँ पे आपको इसे क्लिक करना है और यहाँ डबल टैप कर देना है इस वाले ऊपर में आके, ताकि यहाँ पे कुछ और साइंटिफिक सिंबल वगैरह ये चीजें ना आए। अब यहाँ पे हम कोई भी मंथली फीस मेंशन कर देते हैं। तो मान लो उनकी मंथली फीस मैंने रखी एट हंड्रेड रुपीज, हमने यहाँ पे लिखा एट हंड्रेड रुपीज। अब यहाँ पे आते हैं मेन काम पे, जो कि हमें यहाँ पे सबसे पहली चीज तो अप्लाई क्या करनी है, टिक, यानी कि जिस पे हमने टिक करा उसकी फीस आ गई है जिस महीने की, जैसे अप्रैल मई जून जुलाई। तो इसके लिए सबसे पहले तो आपको जो पूरी रेंज है इसको सेलेक्ट करना है, नंबर वन। इसके बाद यहाँ जाना है फॉन्ट वाले ऑप्शन में और यहाँ सबसे नीचे आना है, आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा विंगडिंग टू, इस पे क्लिक करना है। तो ये फॉन्ट इस पे सेलेक्ट हो जाएगा। अब इस फॉन्ट का बेनिफिट क्या होता है कि ये कुछ लेटर्स पे कुछ सिंबल्स प्रोवाइड करता है। जैसे कि अगर मैंने यहाँ पे कैप्स लॉक मैंने बड़ा पी कैप्स लॉक ऑन करके मैंने बड़ा पी डाला तो यहाँ पे टिक आएगा, आप देख पा रहे हो। फिर मैंने यहाँ पे क्या, तो मैं यहाँ पे फिर बड़ा पी प्रेस कर रहा हूँ, कैपिटल पी, तो यहाँ पे क्या आ रहा है, टिक आ रहा है। तो इस तरह से आप ये चीज अप्लाई कर सकते हो। तो हम इसी को क्या कर लेते हैं, कॉपी पेस्ट कर लेते हैं यहाँ पे सिंपल, ठीक है। और कुछ कुछ जगह हम यहाँ पे और अप्लाई कर देते हैं, जैसे इस पे अप्लाई कर दिया, इसके चार फीस आ गई है, ये इस तरह से मैंने डेटा अप्लाई कर दिया, ठीक है। तो इस तरह से आप ये सिंबॉलिक ऑप्शन अप्लाई कर सकते हो, बड़ा ही सिंपल है। आपको रेंज को सिलेक्ट करना है और फिर आपको विंगडिंग टू जो कि फॉन्ट है उसको सेलेक्ट करना है और उसके बाद कैपिटल पी आप प्रेस करोगे तो ये टिक आ जाएगा। अब यहाँ पे हमें लगाना है फॉर्मूला। फॉर्मूला क्या है कि जितने पे टिक अप्लाई है उतने महीने की फीस आ गई है और जितने पे टिक अप्लाई नहीं है यानी जो खाली है उतने महीने की फीस बाकी है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम प्रेस करते हैं इक्वल और यहाँ पे एक फॉर्मूला लगाएंगे हम काउंट if. क्या है फॉर्मूला हमारा, काउंट if, और यहाँ पे हमने किया टैब, फॉर्मूला आपका शुरू हो गया। सबसे पहले पूछ रहा है रेंज, तो हमारी रेंज क्या है, इस रेंज पे हम ये फॉर्मूला अप्लाई कर रहे हैं। तो हमने रेंज सेलेक्ट किया, कोमा, इसमें हम किसे सेलेक्ट कर रहे हैं, मतलब हमारा यहाँ पे क्राइटेरिया क्या है, तो डबल कोट्स के अंदर हम डाल देंगे पी। तो यहाँ पे ये होगा कि जिन जिन पे आपने टिक अप्लाई किया हुआ है, टिक किससे, कैपिटल पी से, तो जिन जिन पे टिक अप्लाई किया होगा वो यहाँ पे काउंट हो जाएंगे। मैंने किया एंटर, तो आप यहाँ पे देखो क्या शो हो रहा है, दो शो हो रहा है, जबकि आप यहाँ नीचे देखोगे तो इसमें छह शो हो रहा होगा, इसमें चार, इसमें तीन, इस तरह से शो हो रहा है। अब बात करें रिमेनिंग की, कि हमें चेक करना है कि कितने महीने की फीस आपकी बची हुई है। तो हमने क्या यहाँ पे इक्वल और यहाँ पे एक फॉर्मूला डालेंगे काउंट ब्लैंक, मैंने फॉर्मूला डाला। इसके बाद पूरी रेंज को आप सिंपल सेलेक्ट करो, यहाँ पे कोई क्राइटेरिया नहीं डालना, सिर्फ रेंज को सेलेक्ट करना है, ब्रैकेट बंद, एंटर। और यहाँ पे देखो दो महीने की फीस आ चुकी है, दस महीने की फीस अभी भी बाकी है। क्लियर हुआ। अब यहाँ पे हमें ये देखना है कि कितनी फीस अभी तक आ चुकी है। ठीक है, आपकी दो महीने की फीस आई है, आपकी छह महीने की आई है, तो अभी तक आप स्कूल को या ऑर्गेनाइजेशन को कितनी फीस दे चुके हो। तो हमने लिखा यहाँ पे इक्वल, और इक्वल करने के बाद हमें क्या करना है, ये जो पेड मंथ है इसको सेलेक्ट करना है और मल्टीप्लाई कर देना है मंथली फीस से। क्या किया मैंने, पेड मंथ को सेलेक्ट किया और मंथली फीस से सेलेक्ट कर दिया, प्रेस कर दिया एंटर। तो 800 के हिसाब से दो महीने की फीस कितनी हुई, सोलह सौ रुपए, जो कि इनकी फीस आ चुकी है। इसके बाद हम बात करते हैं रिमेनिंग फीस की। तो हमने क्या यहाँ पे इक्वल, तो जितने भी महीने की फीस अभी बाकी है रिमेनिंग फीस, उसको हमने सेलेक्ट कर दिया, मल्टीप्लाई कर दिया इस मंथली फीस से और किया एंटर, और आठ हजार रुपए की फीस जो है वो इनकी बाकी है। अब आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि यहाँ पे जीरो जीरो आ रहा है। क्यों आ रहा है जीरो? क्योंकि ये जो 800 है वो हमने नीचे तक ड्रैग नहीं किया है। जैसे मैं इसे ड्रैग कर दूंगा तो ये भी जो चीज है वो यहाँ पे आ जाएगी। अब यहाँ पे नॉर्मली हमारा सारा काम कंप्लीट हो चुका है। अब इसमें सिर्फ अप्लाई करनी है थोड़ी सी एडिटिंग। तो उसके लिए जैसे भी एडिटिंग आपको अप्लाई करनी है वो टोटली आप पे डिपेंड करता है, आप अपने हिसाब से एडिटिंग अप्लाई कर सकते हो। जैसे हम इस पे अप्लाई कर लेते हैं, मैंने इसे सेलेक्ट किया, कलर हमने सपोज दे दिया यहाँ पे ब्लैक, और जो फॉन्ट कलर है वो व्हाइट कर दिया, अलाइनमेंट हमने इसका सेंटर कर दिया। हमने इस रेंज को सेलेक्ट किया, इस पे हमें कोई और अप्लाई करना है तो हमने यहाँ पे ब्लू कलर ले लिया सपोज, और इसका कलर हमने व्हाइट कर दिया कुछ इस तरह से। इसके बाद यहाँ पे क्लास टेंथ है तो हमने इसको सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पे टेन की जगह फोर्टीन फिफ्टीन भी आ गया है। तो इसको हम सिंपली क्या करेंगे, ऐसे राइट क्लिक करके अप्लाई कर देंगे और कॉपी सेल कर देंगे। तो ये क्लास टेंथ यहाँ पे आ गया। इसको सेलेक्ट किया, इसका कलर मान लीजिए हमें रखना है ये वाला, तो हमने ये सेलेक्ट किया। कलर हमें यहाँ पे येलो कर देना है तो सपोज आप येलो कर सकते हो, व्हाइट करना है व्हाइट कर सकते हो, बोल्ड कर दिया इसको और इसे हमने कर लिया सेंटर में। तो इस तरह से जैसे भी एडिटिंग आपको अप्लाई करनी है आप कर सकते हो। जैसे मुझे इस पे अप्लाई करना है तो मैंने इसको सेलेक्ट किया कुछ इस तरह से और यहाँ पे आके इस पे हम ये वाला कलर अप्लाई कर देते हैं। और किसी पे भी जैसे मुझे टिक करना है तो सिंपल हमने क्या किया, कैप्स लॉक ऑन करके कैपिटल पी दिया और जैसे मैं एंटर करूंगा, आप देखो अभी यहाँ पेड मंथ टू है, मैं जैसे एंटर करता हूँ पेड मंथ थ्री हो गया, रिमेनिंग मंथ नाइन्थ हो गया और बाकी डेटा भी जो वो उसके हिसाब से चेंज हो गया। तो इस तरह से बड़ी आसानी से आप स्कूल फी रिकॉर्ड या मान लीजिए अगर आप किसी इंस्टीट्यूट में वर्क कर रहे हैं, किसी ऐसी जगह वर्क कर रहे हैं जहां पे आपको क्लाइंट का डेटा इस तरह से मैनेज करना है, तो आप बड़ी ही आसानी से कर पाएंगे। सो I hope कि गाइस ये जो वीडियो है, ट्यूटोरियल है, वो आपको पसंद आया हो। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you.